गुड मॉर्निंग क्लास इससे पहले हमने समूह के बारे में पढ़ा था। हमने जंतुओं के अलग समूह जंतुओं के अलग समूह और पौधे के अलग समूह बनाए थे। तो इसी प्रकार आज हम लोग देखेंगे, आज हम लोग समूहीकरण के बारे में पढ़ने वाले हैं। हम अपने आसपास जित, हमारे आसपास जितनी भी वस्तुएँ हैं, उन सभी का समूहीकरण कर सकते हैं। जैसे कि हम आ, हम रोज़ पहनने वाले कपड़ों का अलग समूह बना सकते हैं कभी कभार पहनने वाले कपड़ों का भी अलग समूह बना सकते हैं। उसी प्रकार उसी प्रकार हम प्रत्येक वस्तु को अलग अलग समूह में बांट सकते हैं। जैसे कि जैसे कि रसोई के सामान का अलग समूह और घर को सजाने वाले सामान का अलग समूह है ना? तो इसी के बारे में देखना है आज हमें समूहीकरण के बारे में। हमारे आसपास जितनी भी, जितने भी जीव होते हैं मतलब जंतु और पौधे, उन सभी को समूहीकरण करने वाले हैं। तो आज हम लोग देखेंगे समूहीकरण एवं वर्गीकरण के पूर्व प्रयास। तो इसी तरह से समूहीकरण करने का प्रयास किसने किया सर्वप्रथम? तो समूहीकरण एवं वर्गीकरण के पूर्व प्रयास सर्वप्रथम किया है अरस्तु ने। अरस्तु ने क्या किया? उनके आवास के आधार पर, उनके आवास के आधार पर समूहीकृत किया है। पहला, वे जीव जो जल में पाए जाते हैं और वे जीव जो स्थल में पाए जाते हैं। उस अरस्तु के बाद सोलह में जॉन रे ने पौधे के वर्गीकरण को वर्गीकरण किया बाह्य लक्षण को देखते हुए। सोलह में जॉन रे ने पौधे के बाह्य लक्षण को देखा और अलग अलग समूहीकृत किया। उसके बाद उसके बाद 1735 में 1735 में आए कैरोलस लिनियस। 1735 में कैरोलस लिनियस ने अपनी पुस्तक लिखी सिस्टेमा नेचुरी। उसमें 4236 जातियों का वर्णन हमें मिलता है और इसी वर्गीकरण के आधार पर उन्हें आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। लिनियस ने लिनियस ने पूरे संपूर्ण जीव जगत को दो भाग में बांटा था। पहला है पादप जगत और दूसरा है जंतु जगत। पादप जगत में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे के बारे में हमें जानकारी मिलती है और जंतु जगत में विभिन्न प्रकार के जंतुओं के बारे में हमें जानकारी मिलती है। उसके बाद देखते हैं पदानुक्रम क्या है। कैरोलस लीनियस ने वर्गीकरण में सबसे पहले पदानुक्रम शब्द का प्रयोग किया। पदानुक्रम क्या होता है? पदानुक्रम वह प्रक्रिया होती है जिसमें जीवों को उनके गुण और विकास के आधार पर एक निश्चित श्रृंखला के अंतर्गत विभिन्न समूहों में बांटते हैं। पदानुक्रम में होता क्या है? किसी भी जीव को, किसी भी जीव को उनके गुण और उनके विकास के आधार पर अलग अलग श्रृंखला में हम लोग बांटते हैं। जैसे कि यहाँ पे मनुष्य का पदानुक्रम है। मनुष्य के पदानुक्रम में मनुष्य के जो गुण है और उनके विकास का जो आधार है, उसी के आधार पर अलग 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 श्रृंखला में यहाँ पे बांटा गया है। जैसे कि जगत तो मनुष्य का जगत कौन सा है? जगत एनिमिलिया है। एनिमिलिया मतलब एनिमिलिया क्या होते हैं? एनिमिलिया में एनिमिलिया जो जीव होंगे वे बहुकोशिकीय होंगे, यूकैरियोटिक होंगे, उनमें पोषण विधि अंतर्ग्रहण प्रकार की होगी। उसी तरह से जो मनुष्य का संघ है वो कौन सा है? कॉर्डेटा, मतलब उसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाएगी। क्लास मतलब वर्ग कौन सा है? मेमेलिया, मतलब शरीर में क्या पाए जाएंगे? रोए पाए जाएंगे और उनमें साथ में उनमें बाह्य कर्ण भी पाया जाएगा। बाह्य कर्ण मतलब जो कान है हमारा, उसकी बात किया जा रहा है। अब इसको आगे देखते हैं मनुष्य का पदानुक्रम। यहाँ पे जगत हो गया, संघ हो गया, वर्ग हो गया, उसके बाद है गण, कुल, वंश और जाति। तो मनुष्य का गण कौन सा है? प्राइमेट्स, मतलब अंगू देखना आप लोग दोनों हाथ की जो अंगूठे हैं उनकी स्थितियाँ क्या है? विपरीत है। उसके बाद फैमिली, कुल कौन सा है? होमोनिडी है, मतलब दो पैर से हम लोग चलते हैं। वंश कौन सा है? होमो है। होमो का मतलब ये है कि उनमें मनुष्य में सुविकसित मतलब मस्तिष्क पाया जाता है, वो भी मस्तिष्क कैसा होता है? सुविकसित होता है। जाति कौन सी है? सेपियंस है। सेपियंस क्या है? एक जाति है। जिस तरह से आप लोग का नाम होगा और नाम के साथ एक जाति होती है, जैसे कि आ, कोई बरेठ होगा, कोई सिदार होगा, कोई चंद्रा होगा, इसी प्रकार से मनुष्य की जो जाति है वो क्या है? सेपियंस है। वंश है मनुष्य का वंश होमो और जाति है सेपियंस, होमो सेपियंस। तो वहाँ पे होमो वंश है, सेपियंस क्या है? जाति है। तो इस तरह से पदानुक्रम है यहाँ पे मनुष्य का। तो मनुष्य का पदानुक्रम यहाँ पे दिया गया है, जिसके बारे में हमने अभी देखा। मनुष्य का पदानुक्रम मतलब पदानुक्रम में होता क्या है, किसी भी जीव के गुण और विकास के आधार पर विकास के आधार पर निश्चित श्रृंखला में व्यक्त करना ही क्या कहलाता है, हमारा पदानुक्रम कहलाता है। वेटकर ने संपूर्ण जीव जगत को पांच भागों में बांट दिया। वेटकर ने क्या किया, संपूर्ण जीव जगत को, जितने भी पौधे हैं, जितने भी जंतु हैं, उनको पांच भागों में बांटा। पहला है जगत मोनेरा, दूसरा है जगत प्रोटिस्टा, तीसरा है जगत फंजाई और चौथा है जगत प्लांटी, पांचवा है जगत एनिमेलिया। जैसे कि वेटकर ने क्या किया, संपूर्ण जीव जगत को पांच भागों में बांटा, जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा, जगत फंजाई, जगत प्लांटी और जगत एनिमेलिया। ठीक है, जितनी भी जंतुएं हैं और जितने भी पेड़ पौधे हैं उन सब के स्टडी के लिए, उन सभी के बारे में जानकारी रखने के लिए तथा उन सभी के बारे में बच्चों को जानकारी दिलाने के लिए क्या किया, संपूर्ण जीव जगत को इन पांच भागों में बांट दिया। ठीक है, अब इसके एक एक के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। जगत मोनेरा में कौन से जीव को रखे गए हैं, कौन से पेड़ पौधे को रखे गए हैं, जगत प्रोटिस्टा में कौन से जीव कौन से पेड़ पौधे आते हैं, जगत फंजाई में कौन से जीव आएंगे, कौन से पेड़ पौधे आएंगे, जगत प्लांटी में और जगत एनिमिया में भी कौन कौन से पेड़ पौधे या फिर जीव आएंगे, इसके बारे में आज हम लोग देखेंगे। यहाँ पे है आपका वेटकर का वर्गीकरण। यहाँ पे है वेटकर का वर्गीकरण। वेटकर ने संपूर्ण जीव जगत को पांच भागों में बांटा, जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा और क्या है और क्या है? जगत फंजाई, जगत प्लांटी और जगत एनिमेलिया। तो इसमें से जगत मोनेरा के बारे में अभी हम लोग देखने वाले हैं। जगत मोनेरा में वे जीव आएँगे जो कैसे होंगे? एक कोशिकी होंगे, मतलब उनका शरीर जो है एक कोशिका से मिलकर बना होगा। ठीक है, जगत मोनेरा में वे जीव आएँगे जिनका शरीर एक कोशिकी होगा, मतलब उनका शरीर एक कोशिका से मिलकर बना होगा। और उनकी जो कोशिका होगी वो कैसे होगी? प्रोकैरियोटिक होगी। मतलब जगत मोनेरा में जो जीव आएँगे उनकी कोशिका प्रोकैरियोटिक होगी। यहाँ पे प्रोकैरियोटिक का मतलब क्या है? जैसे कि प्रोकैरियोटिक क्या होता है? एक कोशिका है, ठीक है, एक कोशिका, कोशिका के बीच में क्या पाया जाता है? केंद्रक। कोशिका के बीच में पाया जाता है केंद्रक। और इस केंद्रक के बाहर में अगर झिल्ली पाई जाती है तो वो क्या है? यूकैरियोटिक। देखो इस केंद्र कोशिका, इस केंद्रक के बाहर में अगर झिल्ली पाई जाती है तो वो कहलाएगी आपका यूकैरियोटिक। अगर एक और कोशिका है और इसके बीच में क्या पाई जाती है? केंद्रक। अगर इस केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाती है तो वो कहलाएगी आपकी प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक, ठीक, प्रोकैरियोटिक है। तो ये समझ में आ गया। यूकैरियोटिक क्या होगा? जिसमें जिस कोशिका के केंद्रक के बाहर में झिल्ली पाई जाएगी वो है यूकैरियोटिक, और जिस कोशिका के केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाएगी वो है आपका प्रोकैरियोटिक। ये या है ना, प्रोकैरियोटिक, ठीक। तो इसी तरह से जगत मोनेरा में जो जीव आएँगे वो कैसे होंगे? एक कोशिके होंगे, मतलब उनका शरीर एक ही कोशिका से बना होगा। और कैसे होंगे? उनकी जो कोशिका होगी प्रोकैरियोटिक कोशिका होगी, मतलब उनके, उनका जो कोशिका होगा, कोशिका के अंदर में जो केंद्रक होगा, केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाएगी। उसके बाद क्या है, इसमें आने वाले जीव क्या होंगे? स्वपोषी व विषमपोषी होते हैं। इनमें जो जीव आएँगे जगत मोनेरा के अंदर में जिन जीवों को रखा गया है वो जीव कैसे हो सकते हैं? या तो स्वपोषी हो सकते हैं और विषमपोषी। स्वपोषी का मतलब है वो अपना भोजन स्वयं बनाएँगे। विषमपोषी का मतलब है उन्हें अपना भोजन प्राप्त करने के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहना पड़ता है। और क्या होता है, जगत मोनेरा में जो जीव आएँगे उनकी कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के चारों ओर कोशिका भित्ति होती है। इन जगत मोनेरा में जो जीव आएँगे उनमें जो कोशिका झिल्ली होगी, जैसे कि यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे एक कोशिका है, इस कोशिका में यहाँ पे कोशिका है, कोशिका के बाहर में क्या पाई जाती है? झिल्ली पाई जाती है।
और इन झिल्ली के बाहर में क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति। कोशिका के बाहर में पाई जाती है झिल्ली, जिसे हम लोग कोशिका झिल्ली बोलते हैं, और कोशिका झिल्ली के बाहर में पाई जाती है कोशिका भित्ति। यह कोशिका सिर्फ पादप कोशिका में पाई जाती है। पादप कोशिका में ही कोशिका भित्ति पाई जाती है। जंतु कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति का अभाव होता है। तो जो, जो जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे उनकी कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के चारों ओर क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति। और जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे वो उनका उदाहरण क्या है आपका? जीवाणु और एनाबीना। जितने भी जीवाणु होते हैं उनको किस में रखा गया है? जगत मोनेरा के अंतर्गत रखा गया है। तो इसी तरह से जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे उनकी कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के चारों ओर कोशिका भित्ति पाई जाती है, है ना। जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया, ये एक कोशिका है, कोशिका के बाहर में कोशिका झिल्ली पाई जाती है और इस कोशिका झिल्ली के बाहर में पाई जाती है कोशिका भित्ति। और जो कोशिका भित्ति होती है वो सिर्फ पादप कोशिका में ही पाई जाती है। ये है आपका पादप कोशिका, पादप कोशिका। अगर यहाँ पे बात करें हम लोग जंतु कोशिका की, तो यहाँ पे एक कोशिका है और इस कोशिका के बाहर में पाई जाएगी आपकी कोशिका झिल्ली, और इस कोशिका झिल्ली के बाहर में कोई भी कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। किसमें? जंतु कोशिका में, ठीक है। यहाँ पे केंद्रक भी पाया जाता है, यहाँ पर भी केंद्रक भी पाया जाता है, ठीक। तो इस तरह से हमने देखा जगत मोनेरा को। जगत मोनेरा में जिन जीवों को रखा गया है, जैसे कि अभी मैंने उदाहरण में बताया आपको, जगत मोनेरा में जीवाणुओं को रखा गया है, है ना। तो इनमें जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे वो कैसे होंगे? एक कोशिकी होंगे। उसके बाद क्या होंगे? वो प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले होंगे। और इसमें जो जीव आएंगे वो क्या होंगे? जीव स्वपोषी भी होंगे और विषमपोषी भी हो सकते हैं। और जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे उनकी कोशिका झिल्ली के बाहर में कोशिका भित्ति पाई जाती है। देखो, प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव आते हैं जगत मोनेरा में, मतलब उनमें केंद्रक के बाहर में कोशिका झिल्ली अभी विकसित नहीं हुई है। लेकिन जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं जगत प्रोटिस्टा की ओर, तो जगत प्रोटिस्टा में होता क्या है, जो जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आते हैं वो क्या होंगे? वो भी एक कोशिकी होंगे। जो जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे वो भी एक कोशिकी, और जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आएंगे वो भी एक कोशिकी है। और जगत प्रोटिस्टा में आने वाले जीव क्या होंगे? अब यूकैरियोटिक हो जाएंगे। देखो, प्रोकैरियोटिक में क्या होता है, केंद्रक के बाहर आ, केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाती, लेकिन जो यूकैरियोटिक होते हैं उनके केंद्रक के बाहर में झिल्ली पाई जाती है। प्रोकैरियोटिक में झिल्ली नहीं पाई जाती, लेकिन यूकैरियोटिक में झिल्ली पाई जाती है।
ठीक है, तो जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आएंगे वो भी एक कोशिकीय होंगे और इनमें केंद्रक के बाहर में झिल्ली पाई जाएगी, मतलब यूकैरियोटिक कोशिका वाले होंगे। जगत प्रोटिक प्रोटिस्टा के सभी जीव क्या होंगे? एक कोशिकीय होंगे। अच्छा, यहाँ पे हो गए है ना, हम्म यहाँ पे हो गया है, एक सेकेंड। तो यहाँ पे देखो एक दूसरा है, यहाँ पे प्रोटिस्टा जगत में जितने भी जीव आएंगे वो होंगे एक कोशिकीय होंगे, यूकैरियोटिक कोशिका वाले होंगे और साथ में क्या होंगे? स्वपोषी और विषमपोषी दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं। उदाहरण में देखेंगे हम लोग क्या है, अमीबा और यूग्लीना। इसके उदाहरण में है जगत मोनेरा के उदाहरण में है आपका जीवाणु, जगत प्रोटिस्टा के उदाहरण में है अमीबा और यूग्लीना। उसी प्रकार से अब आगे देखते हैं, देखो सबसे पहले जो कोशिका आते हैं उनमें केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाती है। उसके बाद जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आते हैं उनकी कोशिका में, जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आते हैं उनकी कोशिका में केंद्रक के बाहर झिल्ली अब पाई जाती है। अब एक बार झिल्ली मिल गई तो अब यहाँ पे जितने भी जगत में हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे वो कैसे होंगे, हमेशा अब यूकैरियोटिक वाले होंगे। सिर्फ जगत मोनेरा में जो जीव आते हैं वो होते हैं प्रोकैरियोटिक। उसके बाद जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं, जैसे कि जगत प्रोटिस्टा में, जगत प्रोटिस्टा के बाद आएंगे हम लोग जगत फंजाई, जगत फंजाई के बाद आएंगे जगत प्लांटी, जगत प्लांटी के बाद आएंगे जगत एनिमेलिया। तो जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आते हैं उनकी कोशिकाएं प्रोकैरियोटिक प्रकार की होती हैं और उसके बाद जितने भी जगत हम लोग पढ़ेंगे उनमें जो जीव आएंगे उनकी कोशिकाएं हमेशा यूकैरियोटिक प्रकार की रहेगी। अब हम लोग तीसरे जगत को देखते हैं जिसमें है आपका जगत फंजाई। ठीक, यहाँ पे है आपका जगत फंजाई और उसके बाद है जगत प्लांटी और उसके बाद है जगत एनिमेलिया। ठीक है, तो जगत फंजाई क्या होता है, जगत फंजाई को देखते हैं। जगत फंजाई, देखो फंजाई का मतलब क्या होता है, कवक। जो तालाब में मिलता है ना काई, हमें काई, वही है आपका जगत फंजाई। तो काई के बारे में तो कुछ कुछ जानते ही होंगे। देखो जो कवक होता है वो तंतुमय होता है और जो कवक होता है वह इन तंतुओं का जाल बनाता है जिसे हम लोग माइसीलियम या फिर कवक जाल कहते हैं। जगत फंजाई में कवक आते हैं, है ना, कवक, जगत फंजाई में कौन आते हैं, कवक आते हैं। और कवक कैसे होंगे, तंतु। तंतु मतलब ये रेशे जैसा, रेशे जैसा ना। तो कवक कैसे होते हैं, तंतुमय होते हैं। और ये तंतु क्या होते हैं, आपस में जाल बना लेते हैं। तंतु क्या होते हैं, आपस में ऐसे करके के जाल बना लेते हैं। और इस जो कवक जो होते हैं, जो जाल बनाते हैं उसको हम लोग कहते हैं कवक जाल या फिर माइसीलियम। उसके बाद है कवक, जगत फंजाई में जो जीव आते हैं वो कैसे होंगे, एक कोशिकीय होंगे और बहुकोशिकीय होंगे। साथ में अभी मैंने बताया था जगत मोनेरा को छोड़कर जितने भी कोशिका पाए जाएंगे, जितने भी जीव पाए जाएंगे, उनकी कोशिका कैसी होगी, यूकैरियोटिक प्रकार की होगी, है ना। वो कैसी होगी उनकी कोशिका, यूकैरियोटिक प्रकार की। और जगत फंजाई में जो जीव आएंगे वो कैसे होंगे, विषमपोषी होंगे। ठीक है, उदाहरण में है आपका एगेरिकस।
मशरूम, ठीक है। उदाहरण में क्या है? मशरूम और क्या है? यीस्ट। यीस्ट मत जानते हो? फफूंद, जैसे कि डबल रोटी में, सॉरी, जैसे कि शराब वराब आदि बनाने के लिए जो उपयोग किया जाता है, किसका किया जाता है? यीस्ट का। यीस्ट क्या काम करता है? शराब को सड़ाने का काम करता है। जो आपका जैसे गेहूं से अगर शराब बना रहे हैं, शराब बना रहे हैं तो गेहूं को सड़ाने का काम करेगा। जैसे अंगूर से अगर शराब बना रहे हैं तो अंगूर को सड़ाने का काम करेगा कौन? यीस्ट, ठीक है। तो इस तरह से जगत फंजाई में देखा, जगत फंजाई में कवक को रखा गया है और कवक कैसे होंगे? तंतुमयी होंगे। कवक जो होते हैं, अब जो कवक कैसे होते हैं? तंतुमयी होते हैं, तंतु के आकार के। तो ये तंतु आपस में जाल बना लेते हैं जिसे हम लोग कहते हैं कवक जाल। और जगत फंजाई में जो जीव आते हैं वो एक कोशिकीय प्रकार के होंगे, बहुकोशिकीय प्रकार के होंगे। साथ में इनकी जो कोशिका होगी वो यूकैरियोटिक होगी, ठीक है। तथा ये विषमपोषी होते हैं, मतलब किसी दूसरे जीव से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। विषमपोषी का मतलब वो अपना भोजन स्वयं बना नहीं सकते। जैसे कि पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, है ना, वो खुद अपना फल उगाते हैं। ऐसा तो नहीं है कि हम लोग फल उगाते हैं, वो खुद अपने शरीर में फल उगाते हैं, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं कर सकते। क्या हमारे शरीर में किसी भी अंग में फल लगता है क्या, या फिर धान लगता है क्या हमारे सर पे, गेहूँ लगता है क्या? नहीं लगता है ना। लगता किसमें है? पेड़ पौधे में। मतलब पेड़ पौधे स्वपोषी होते हैं और मनुष्य क्या होता है? विषमपोषी होता है। उसी प्रकार आगे देख रहे हैं हम लोग जगत प्लांटी को। प्लांटी का मतलब प्लांट, प्लांटी का मतलब यहाँ से प्लांट से है, प्लांट मतलब पेड़ पौधे से है। तो जगत प्लांटी में पेड़ पौधे को रखा गया है और पेड़ पौधे क्या करते हैं? स्वपोषी प्रकार के होते हैं, मतलब अपना भोजन खुद बनाते हैं। अभी मैंने बताया था कि जो जंतु कोशिका होती है और पादप कोशिका में अंतर क्या होता है। जो पादप कोशिका होती है, मतलब जो पेड़ पौधे की कोशिका होती है, उनमें जो कोश, उनकी कोशिका के बाहर में कोशिका झिल्ली पाई जाती है और कोशिका झिल्ली के बाहर में क्या पाई जाती है? आपकी कोशिका, यह है आपकी कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति, ठीक। जगत प्लांटी, पादप जगत के सभी जीव क्या होंगे? बहुकोशिकीय होंगे, मतलब उनका शरीर बहुत सी कोशिकाओं से मिलकर के बना होगा। जितने भी पेड़ पौधे आते हैं ना, उनका शरीर कैसा होता है? बहुकोशिकीय होता है, मतलब उनका शरीर बहुत सी कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है। और जगत प्लांटी में जो जीव आएंगे वो कैसे होंगे? यूकैरियोटिक कोशिका वाले होंगे, मतलब उनकी कोशिका जो होगी, उनकी कोशिका के जो में जो केंद्रक पाया जाता है उसके बाहर में केंद्रक झिल्ली पाई जाती है। मतलब जगत प्लांटी में जो जीव आएंगे उनकी उन उनकी कोशिका में जो केंद्रक होती है, केंद्रक के बाहर में क्या पाई जाएगी? झिल्ली पाई जाएगी। यूकैरियोटिक में झिल्ली पाई जाती है, प्रोकैरियोटिक में नहीं पाई जाती। और अधिकांश पौधे में क्या पाया जाएगा? हरित लवक पाया जाएगा। हरित लवक मतलब क्लोरोफिल। इस क्लोरोफिल के कारण ही पेड़ पौधे हमें कौन से रंग के दिखाई देते हैं? हरे रंग के। और इस क्लोरोफिल के सहायता से ही वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और कार्बोहाइड्रेट मतलब धान, चावल, गेहूँ, ये सभी क्या करते हैं? उगाते हैं। जगत प्लांटी में पेड़ पौधे आते हैं और इस जगत में जो जीव आते हैं वो कैसे होंगे? बहुकोशिकीय होंगे, साथ में क्या होंगे? यूकैरियोटिक होंगे और उनमें क्या पाया जाएगा? हरित लवक पाया जाएगा। मतलब हरित लवक का मतलब क्लोरोफिल से है। और उसके बाद इनकी कोशिका भित्ति किससे बनी होगी? अच्छा, ये तो फिक्स है कि जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, लेकिन यहाँ पे बताया गया है कि कोशिका भित्ति किससे बनी होगी? सेल्यूलोज की बनी होगी। कोशिका भित्ति किससे बनी होगी? सेल्यूलोज की। अब देखो, जगत प्लांटी में आप लोग अपना उदाहरण दे सकते हैं, जैसे कि नीम हो गया है ना, नीम हो गया, धान हो गया, जितने भी पौधे जो हैं जगत प्लांटी के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद है आपका जगत एनिमेलिया। लास्ट है आपका जगत एनिमेलिया। जगत एनिमेलिया में कौन आते हैं? जगत एनिमेलिया में ना जो जीव आते हैं ना, जगत एनिमेलिया में जितने भी जो जीव हैं, मतलब जितने भी जो जानवर हैं, शेर, भालू, बाघ, बकरी, जितने भी जानवर, सबको इस जगत एनिमेलिया में रख दिया गया है। ठीक है, जगत एनिमेलिया का कुछ लक्षण हैं। इस जगत के जीव कैसे होंगे? बहुकोशिकीय होंगे और कैसे होंगे? यूकैरियोटिक होंगे। बहुकोशिकीय का मतलब उनका शरीर बहुत सी कोशिका से मिलकर के बना होगा और कोशिका कौन से प्रकार की होगी? यूकैरियोटिक, मतलब केंद्रक के बाहर में झिल्ली पाई जाएगी। और साथ में कैसी होगी? विषमपोषी होंगी, मतलब वो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकती, किसी दूसरे जीव पर निर्भर रखेंगी। उनके बाद, उसके बाद क्या है? इनकी कोशिका के चारों ओर कोशिका भित्ति, हाँ, तो इनकी कोशिका के चारों ओर कोशिका भित्ति नहीं पाई जाएगी, साथ में हरित लवक मतलब क्लोरोफिल भी नहीं पाया जाएगा ना। जगत एनिमेलिया में जो जीव आते हैं उनमें आ, उनके वो जीव कैसे होंगे? बहुकोशिकीय होंगे, यूकैरियोटिक होंगे, विषमपोषी होंगे और इनमें कोशिका झिल्ली सॉरी कोशिका भित्ति नहीं पाई जाएगी, हरित लवक भी नहीं पाया जाएगा। और जगत एनिमेलिया में जो जानवर होते हैं वो आते हैं, जैसे कि मैना हो गया, केचुआ हो गया, शेर हो गया, ये सभी इनमें आते हैं। ठीक है, तो हमने अभी देखा वेटकर का पांच जगत वर्गीकरण है ना। वेटकर का पांच जगत वर्गीकरण। वेटकर ने संपूर्ण जीव जगत को पांच भागों में बांटा। पहला है जगत मोनेरा, दूसरा है जगत प्रोटिस्टा, तीसरा क्या है जगत फंजाई, चौथा क्या है जगत प्लांटी, पांचवा क्या है जगत एनिमेलिया। जगत मोनेरा में जो जीव आएंगे वो कौन से प्रकार के होंगे, उनकी कोशिका कौन से प्रकार की होगी, उनकी कोशिका प्रोकैरियोटिक प्रकार की होगी। और उसके बाद जगत मोनेरा को छोड़ करके जितने भी जगत आते हैं, जैसे कि जगत प्रोटिस्टा आता है, जगत फंजाई आता है, जगत प्लांटी आता है, जगत एनिमेलिया आता है, उन सभी उन सभी में जो जीव रखे गए हैं उनकी कोशिका यूकैरियोटिक प्रकार की होगी। पहले कोशिका में विकास नहीं हुआ रहता है, पहले जो कोशिका आती है उनमें विकास नहीं रहता है, विकास हुआ नहीं रहता है, इसी कारण केंद्रक के बाहर में झिल्ली नहीं पाई जाती। लेकिन बाद में जैसे जैसे जो जीव आते हैं उनके केंद्रक के बाहर में झिल्ली पाई जाती है, क्योंकि उनके कोशिका में अब पूरी तरह से विकास हो जाया रहता है। उसके बाद जगत मुनेरा में जो जीव आते हैं वो कैसे होंगे? स्वपोषी होंगे, विषमपोषी होंगे। जगत प्रोटिस्टा में जो जीव आएंगे वो भी स्वपोषी होंगे, विषमपोषी होंगे। जगत फंजाई में जो जीव आएंगे वो क्या होंगे? वो सिर्फ विषमपोषी होंगे। और उसके बाद जो जगत प्लांटी आएंगे वो क्या होंगे? स्वपोषी होंगे, है ना। जगत प्लांटी में जो जीव आएंगे वो क्या होंगे? स्वपोषी होंगे। जगत एनिमेलिया में फिर से जो जीव आएंगे वो फिर से विषमपोषी होंगे। इसका मतलब यह है जगत मुनेरा, जगत प्रोटिस्टा के जीव स्वपोषी विषमपोषी दोनों होंगे। जगत फंजाई के जो जीव होंगे वो विषमपोषी होंगे। जगत प्लांटी के जो जीव होंगे वो भी वो स्वपोषी होंगे। और जगत एनिमेलिया के जो जीव होंगे वो विषमपोषी होंगे। उसके बाद जगत मुनेरा में एक कोशिकीय जीव, जगत प्रोटिस्टा में एक कोशिकीय जीव, जगत फंजाई में जो जीव आएंगे वो क्या होंगे? एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय। जगत प्लांटी में जो जीव आएंगे वो क्या होंगे? बहुकोशिकीय। और जगत एनिमेलिया में जो जीव आएंगे वो कैसे होंगे? बहुकोशिकीय। ठीक है, तो इस प्रकार हमने देखा, हमने उदाहरण को भी देखा। अब आप लोग इसको अच्छे से देखिएगा और पढ़िएगा और नोट्स बनाइएगा, ठीक है।